हेलो नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला सभी की बीमारियों को दूर करे। आज हम बहुत ही शानदार वाले सर्दियों के लड्डू बना रहे हैं जो बहुत ताकतवर हैं और बहुत सी बीमारियों में काम आते हैं। इसमें है ये बादाम, और बादाम का मिजाज होता है गर्म तर। ये है चने, चने का गर्म खुश्क होता है। ये हैं आपके मगज़, मगज़ मोतदिल होता है। ये मखाना है, ये गर्म तर होता है। ये काजू है, काजू जो है ये गर्म तर होता है मिजाज में। और ये है सफ़ेद मिर्च, यानी जिसे दखनी मिर्च भी बोलते हैं, ये गर्म खुश्क मिजाज की होती है। ये है गोला, गोला गर्म तर होता है। ये सारी चीज़ें हम जो है इसमें इस्तेमाल लेंगे। सबसे पहले तो इनको घी में हल्का हल्का सा बिरिया कर लेना। ये बिल्कुल देसी घी है, देसी घी इस्तेमाल करें। ये देसी घी में बादाम को और गोले को छोड़कर, गोला जो है ये हमने कस लिया है, गोला, बादाम और दखनी मिर्च को छोड़कर सभी को हल्का सा बिरिया कर लें। और इसमें एक चीज़ और है कनी, यानी ये गोंद होता है। अगर कनी के नाम से ना मिले तो आपको जो है ना कमरकस भी ले सकते हैं, या फिर आप खैर का गोंद भी ले सकते हैं। ये हल्का हल्का, ज़्यादा तल ज़्यादा सुर्ख नहीं करने हैं इनको, घी में बिरिया सा कर लें, थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे। और दोस्तों ये जो है सर्दी के मतलब का बहुत ही शानदार नुस्खा बनने जा रहा है। ये जिस्मानी ताकत, मर्दाना कमज़ोरी, जिरियान के लिए, रुकावट के लिए बहुत ही शानदार काम करता है। अब इनको जो है ना सभी को तल के फिर हल्का हल्का सा इनको दरदरा सा कूट लें। ये काजू है, काजू को भी थोड़ा सा ज़्यादा सुर्ख नहीं करना है, सभी चीज़ों को ऐसे हल्का हल्का सा फिर इनको दरदरा कूट लें, बिल्कुल बारीक पाउडर नहीं बनाएं, जिससे इसके खाने का जो है ना स्वाद ही बिल्कुल अलग आएगा। ये सभी जो ड्राई फ्रूट डले हैं इनकी अपनी अपनी अफादियत है और ये जिस्म को ताकत देते हैं, तवानाई करते हैं, मोटा करते हैं और जिस्म को मर्दाना ताकत बढ़ाते हैं। जिरियान की शिकायत हो या फिर शीघ्रपतन हो, इन सभी को दूर करती है ये। ये अब सभी को जो है ना हमने थोड़ा सा दरदरा करके, ये मगज़ नहीं पीसे हैं, ये कनी है, कनी को भी जो है ना थोड़ा सा इसको बिरिया कर लेना है घी में। और फिर इसका बिरिया करने के बाद में इसको इस्तेमाल करेंगे, कमर दर्द किसी भी तरह का हो, लेडीज़ों में जो है लिकोरी की समस्या हो, सफ़ेद पानी की समस्या हो, जेंट्सों में का शीघ्र पतन हो, इंतशार नहीं आ रहा हो, इंतशार को बहुत ही ज़बरदस्त दवाई है इंतशार के लिए। इसमें हमने बूरा डाली है और चीनी का क्वाम बनाया है। ये चीनी का क्वाम इसमें डाल देते हैं, ये घी है। और इसको चीनी जो है ना ज़रूरत के हिसाब से लेनी है। इसको सभी को मिलाकर हमें इनके लड्डू बना लेने हैं और लड्डू बनाने के बाद में इसका इस्तेमाल करें। Dosto, ये बहुत ही शानदार नुस्खा तैयार हो गया है। जो भाई कहते हैं कि कमज़ोरी है, जिस्म काम नहीं करता है, थकन जल्दी हो जाती है, पिंडली में दर्द रहता है, कमर में अक्सर दर्द रहता है, तो उनके लिए ये बहुत ही शानदार नुस्खा है। तो इसको बनाएं घर पर, थोड़ा महंगा तो बनेगा मगर इसके लाजवाब रिज़ल्ट हैं दोस्तों। तो जो हमारे हुक्मा हज़रात हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसका मिजाज क्या बनेगा वो बताएं। और ये आसाबी जो होती है, आसाबी दर्द होते हैं और जो ज़हनी काम ज़्यादा करते हैं कंप्यूटर का या कुछ इस तरह का, याददाश्त की कमी हो जाती है, उसके लिए भी बहुत ही शानदार नुस्खा काम करता है ये। ये आप बनाएं और फ़ायदा उठाएं। जो नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शुक्रिया।